बाल हित्मा सामुदाइक बन बाल बाली का संग सत्याधी समरक्षन को ज्यान नमस्ते यस्ताई अनेकन खबर का साथ हामी तपाइला भेतना आईपुके का साउं सामुदाइक बन का बारेमा तपाइले कत्तिको सुन्नुभएको सा नाम अनुसार ने यो समुदाइक बन हो रे एसपाटा हुने फाइदा पनी समुदायका सदेश्य लेने पाउनु पर सा। केही समुदायक बनले भने आफनो आमदानी को केही अमसा बालबालिका को हीत हुने का माँ प्रयोक गर्ने गरे का संद। सफ्तरीको बको ध्वारा जंडोलको बेज बाटा बगने मौली खुलाले स्थानिय लाई धेरे दुखा दियो। बालबालिका लाई जने दुखा थियो। खुला तरेरा स्कुल जानु पर्थियो। बर्खामा बगाउने डर हुन थियो। डर का कारण यहांका बालबालिका बर्खा को समय स्कुल जान दे न थे। पहिले बको ध्वाको महनपूर मौली बजार मा प्राथमिक तहसम्म को इस्कुल पनी थिये न। पढ़ना का लागी अरको गाउन जंडोल मा रहे को इस्कुल पुगनु पर्थियो। इसका लागी की खोलो तर्णु पर्थियो की राजमार्ग हुदै जानु पर्थियो। बालबालिका का लागी ए दुबै कार्यमा खतरा थियो। श्कुल न पठाउं पढ़ाई छुटने, पठाउं बालबच्चा के ज्यान जोखिमा पर्णे। यो चिंताले स्थानिय अभिभाबा खरूलाई निके सता आएकु थियो। चिंताले एरा बस्न भंदा केही उपाया गर्णु ने जाती। यही सोचे रा बाकु धुआ का अभिभाबा खरू एक जुट पहे एरा गाउं में स्कुल पनाए। अनि बल्ल यहाका बालबाली काले सुरक्षित धंगले पढ़ना लेकना पाय। यहा बनेको कारणले देरे स्वयोग वहेगुजा तेसे देरे कुची लाहेगुजा। सबी सिक्छा खरू, सबी आमनुँच, पढ़ामनुच, रामरेरी पढ़ामनुच। तेसुता गावं में स्कुल चाहिंचा भनेर यहाका अभिभाबकले धेरे पहिला सोचे का थिये। तरा धेरे कारणले स्कुल बनना सकेको थिये न। यहाका मालती महिला मजवुर मोहनपूर नामका तिन ओटा सामुदाइक भनले स्कुल बनाई दिये पशी मात्र यह संबभभायको हो। जग्याक इनने भबन बनावने, सिक्षक लाई तलाब खावने, सबे काम इने सामुदाइक बनले गरेका हुन। तिती मात्र होई न, यह स्कुल अहिले पणी सामुदाइक बनकुर सहयके कारण संचालन भई रहेको छा। सामुदाइक बनका उपभग्तारुली आफले उत पादन गरेको दुद मद्दे एक देखी तिन लिटर को पईशा हरेक महिना स्कुल लाई दिन छान। हमरो गाउन समाज मा एउटे उदेश्यका लागी लागी परेका मानिशर को समुधाय हो। यस्ता समुधायले सम्रक्षन करेको बनलाई सामुदाइक बन भणेंचा। गाउन समाज को समस्या इस्थानिया समुधायलाईने धा होंचा। समुधायले प्रयार्ष करे एश्ता समस्या सजिले समाधान होना सक्षन। अहले पने हामरो देशका धेरे ठावमा इस्कुल नहोदा पड़न लेकना बालबालीकाले धेरे टाड़ा जानुपरने बाद्यता सा। बकोध्वा का समुधायक बनले जस्ताई देश्थार का समुधायक संक्षम्ताले इस्मा ध्यान दिये सबैले सजिले पड़ना पाउने थिये। सन्द दुई हजार चौदको सांतिका लागी नोबेल पुरसकार बिजेता। कईला सत्यार्थीले नेपाली बालबालीका को हितमा पनी निक्कै धेरे काम गर्नुवायक सा। तेसे लेता यो साता सत्यार्थीको नेपाल ध्रमडपनी निक्कै भब्य रहे। नोबल 27 पुरस्कार पाये संगई त्यों खुशी नेपाली बालबाली का संगपनी बार्टन चाहानों हुंठ्यों कईला सत्यार्ची यो साथा उहां नेपाल आउनों भए औनी बालबाली का सहित सब पईले भब्बे स्वाकत गरे बालस्रम बिरोधी नाटक दिखाए औनी नाचे गाए भारत नेपाल मात्र हुईन धेरे दिसमा बालबाली कालाई दास्चरह काम लगाउनी हरो बिरुद्धा 40 बर्षे दिखे अभियान चलाई रहनों भएकोचा कैला सत्यार्थिले बालबाली का बचाओ नाला पड़ाओ बनी डिफ्रेंट डिफ्रेंट आंदोलन अर गर्ण बचे कैना माले आनने तेई बर नाई नोबल पिस प्राइस पाक सत्यार्थि को बिविन शंग सस्त हरूले सम्मान गरे कैला सत्यार्थिले बने यो पुरसकार सबबईको भएको रा विस्व भारीका बालबाली का येवटाई परिवारको दाजुबाई दिदी भईनी हो वणने नेपाली बाल बाली कहरो लाई फ्रती बद्धता बेक्त गन लगावनु भयो नेपाली बाल बाल मतुराथ था ख्रती बाल बाल मतु आते लाई फ्रती बाल मतुराथ रहा लो ज़िए सिक्षा खतम करूं। मैं दुनिया से बच्चों पर हो रही हिंसा खतम करूं। मेरे उपर जुम्मेवारी होती नैतिक जुम्मेवारी। लेकिन अब ये नैतिक जुम्मेवारी आप सब की। सारे नेपाल की। ज़िए से बाल बालिका को बेजविखन, बाल रासता खतम करूं। ज़िए समाप्त गरना भासन करी रे मात्र पुगदेना। कड़ा कानुन चाहीं छाहीं छो तिसले लागू करने अठोट पनी। अब क्यो ही छेंड यो साथा देशपरी भाय का गतिविदी तीर लागू। हमरो तराई भागमा एती बेला बाकलो हुस्सुर सीतलहर सली रहे कुश। एसको सबेबंदा बड़ी असर चाहीं बाल बालिकार बुडा बुडिलाई परे कुश। जाडो बड़े कै कारन घरमा आगो बाल नकालागी बाल बालिका हरू जंगल मा दावराखोस न जान थाले का सन। उनी हरू पांच किलोमेटर टाडा सम्मको जंगल मा दावराखोस वजान चन। दावरा लिवना सकने लेता दावरा बाल चन। न सकने ले भने टायर, प्लास्टिक, फोहर बालेरा आगो तापने गरेका सन। फोहर को आगोले तातोता दीन चा, तर त्याहा को धुआले जनै रोगी बनाउशा। सुन्चरीको धरानमा पुस नौगते आएजना भायको एक कारिक्रम्मा क्रिसी मंत्री हरी प्रसात पराजुलीले मंचमानाई सुर्तिखायको देखेरा बालबालीकाहरू छक्क परेकासन। नेपालको कानूले सार्वजनिक ठामा चुरोड चुर्तिखाना रोक लगायको सा। देश भरीका क्रिश्यन धर्ममानने हरूले पुस दस गते आफनो मुख्य चार क्रिस्मस मनायकासन। यो चार को अवसर्मा बालबाल काहरू आफना आमाबुबासंग चर्ष मा गयरा प्राथना गरेगा थिये। क्रिस्मस भनी मनायने यो दिनमा जीजस क्राइस जन्मेको भन्ने मानींछ। तेसेले जीजस क्राइस को समझनामा यो चार मनावने गरींछ। सुन्सरीको उनिबर्सल सेकेंडरी बोरिंग स्कूल ले जिल्ला इस्तरिये लोक निते प्रत्योगिता जीते को सुन्सरी ले यही पुस चार गते आईजना गरेको यो प्रत्योगितामा हिम सिखर सेकेंडरी बोरिंग स्कूल दोस्रो भयको थियो भने पंचायन र ब्राइट फिचर सेकेंडरी बोरिंग स्कूल ले तेसरो र सांतो ना पुरस्कार पाये का थिये। यो प्रत्योगितामा सुन्सरीका 35 अवस्चिय बिद्यालाईले भागलिये का थिये। बन र बातावरन को सम्रच्छन मा युवा पुस्ता को सहब आगिता बड़ावन पूर्वमा रोतहर देखी पस्सिम्मा कंचनपुर सम्मका 21 जिल्ला का युवाहरू एक जूड भै का सन। सके बातावरन सम्रच्चन गरों, न सके बातावरन नविगारों भन्ने मान्यता का साथ, ग्रीन यूथ नेपाल मार्फत सम्रच्चन अभ्यान सुरू गरेका सन। पुर्वान्चल का बालबालिकाको आवसलाई संगठित गर्न, बालखल भरू बीज समन्वे राखन र आचार समिता निर्बान गरी बालबालिका समन्दी एइन, 2048 लाई कारे नएन गराउन, पुर्वान्चल छेत्रिय बाल संजाल गठन गरियेको स। बिराटनगर मा पुस आठ गते आयजना गरियेको बाल भेलामा, मोरंगा पुजन भंडारीको अदच्छेतामा छेत्रिय संजाल गठन गरियेको हो। प्रकृती सम्रक्षन को ज्यान पायेकाशन। रहा हरेक बर्षा पहिलो दोस्रो रतेस्तर हुने लाई उपहर पनी दीन चा, अनी सबे चात्र लाई चात्र बृति पनी। आमले बातापन सम्राशन गरना को लागी, क्यके भुमी का विद्धार्थी ले निमाउन पर्षा बनी। ज्यान चें विद्धार्थी ओर मा दिलाउना खजेको आमले। इदम खिशी लाई कोछा, मले संग्राशन कोष वर्यावाची, मा पर्थम बनी वएकोची। तेस कलाई यहीं प्राई चारूब बनी पाहुना शाखल वएकोची। आपनों शिद्धांत, आपनों उद्धेश्य मा ती विद्धार्थी वाईवेनियर को माध्यम बाटा। जोर कलीला वाईवेनियर हुन्चन। उन्योर बास्तामा सांती दूत पनी उन्योर ले जुनकुरा टिप्चन, सुन्चन, भुच्छन। एसे मा पर्ने म्यागदीजिलाको तीनोटा गाविस्चमा रहेको चावटा विद्धाले मा बातावरन कलब बनी चा। ग्रीन फोर्स कलब। एस कलब मारफ़त उन्योर बातावरन सम्रक्चन को काम गर्चन। एक लाख बंदा बड़ी मानिस पस्ते योज हित्रमा मानिस संगा एक से दुई थरीका इस्तन्धारी बनने जन्तू रचार से चहोतर थरीका चरापनी बस्चन। अन्योर बन फोर्नामा बड़ी मानिस पस्तन। एही कलब अन्तरगरत उन्योर बिच बार्चिक उत्षप मा आजिरी जवाफ प्रतियोगिता पनी भाईको थियो। प्रतियोगितामा उन्योर बातावरन सम्मध्धी मात्र परश्ना गर्यो। रखिवां निवाभी प्रतमभायो। कारिक्रम्मा विद्याधिले नाजिकान गरे रा आपुमा भाईको प्रतिवापनी देखाएका थिये। कारिक्रम्मा विद्याधिले नाजिकान गरे रा आपुमा भाईको प्रतिवापनी देखाएका थिये। लौ। कत्ते छिटो आजको समेता सकी सके छा। साता भरी रमाईलो गर्नूस नया नया कुरा सिकनोस रा आफुले सिके का कुराहरू हाम्रो फेस्बुक पेज मा पोस्ट करे रा हामिलाई पनी सिकाउना नभिर्सिनो साइता। कारेग्रम नया पुस्ता रेडियो सगर माथा 102 थपलो 4 मेगाहर्ज मा हरेक सनिबार साज 6 बजे रा नेपाल भरीका 69 ओटा रेडियो स्टेशन बाटा सुन्न रा 12 ओटा टेलिविजन बाटा हेर नपनी सकनू हुन्छ अरको साथा फेर बेटनू पर साला नया पुस्ता हेर दे गरनू होला बाई झाल झाल पुको